तरीके की शटल बस सेवा प्लास्ट एशिया में और किसी भी exhibition में दी जाती है दिल्ली गवर्नमेंट की तरफ से या कह सकते हैं सेंट्रल की तरफ से। तो किसी को भी बाहर से आना होता है तो उसके लिए बहुत ये फ्री होती है, फ्री ऑफ कॉस्ट होती है सारा कुछ ना। तो ये जब भी आप exhibition में आए तो बहुत सारा टाइम निकाल के आए, क्योंकि बहुत बड़ा exhibition होता है और बहुत मतलब चीज़ें देखने को मिलती हैं। हम्म, बहुत huge ball bearing shaft, I think ये, ये किस मशीनरी में यूज होती है सर? ये मतलब ये मतलब ये मतलब ये क्या है, शाफ्ट है किस चीज़ के लिए?
न्यूमेटिक एयर शाफ्ट है। सभी Slitting सभी मशीन में यूज होता है, वाइंडिंग और रिवाइंडिंग।
Pneumatic air shaft. Okay okay, ये शाफ्ट ऑप्शन है बहुत सारे, बहुत सारी ऐसी और भी चीज़ें हैं।
उसमें तो पहले एड्रेस लिख देती हूँ, पास वाला जो था वो।
मुझे ऐसे लग रहा है कि हम फिर वहीं आए। ओ वो वाह वाह, I think the molds, these are the molds of pet moldings machine. Sir थोड़ा सा एक मिनट, एक मिनट थोड़ा सा दें ना। कितने टन की मशीन है?
सर सिक्सटी टन है। वहाँ प्रोडक्ट है सर
ऑटो पार्ट्स है हमारे।
और सिलिकॉन में सर?
नहीं, हमारा वन एटी टन से मिनिमम में होगा।
नहीं, बट सर आपका पार्ट मटेरियल कौन सा है?
Plastic A B S.
Plastics में तो सर ये काम नहीं आएगा आपका मशीन, ये लिक्विड लिक्विड सिलिकॉन के लिए पर्टिकुलरली।
हाँ ओके, लिक्विड सिलिकॉन के लिए है ये पर्टिकुलर। ओह my God, मतलब मैं मतलब मुझे लगा injectionmolding मशीन।
इंजेक्शन ही है, इंजेक्शन में आपको ए बी एस
एक मिनट मैं पार्ट देखूं, प्रोडक्ट देख।
मशीन का सेम ही रहता है।
हाँ सर एक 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 सैंपल दिखाएंगे ज़रा, एक मिनट दिखाएंगे सैंपल। ये लिक्विड सिलिकॉन, मतलब अभी तक मुझे लगता था कंप्रेशन से सिलिकॉन को किया जाता है, लेकिन लिक्विड सिलिकॉन इंजेक्शन मोल्ड भी फिलअप होता है। और बहुत अच्छे से देखो, ये इसका रनर पॉइंट है, कट करके इन्होंने दिया है। रॉबर्ट देखो कितने अच्छे से वर्किंग कर रहा है। मतलब मोल्डिंग मशीन अगर कहूँ, इतनी फास्ट रनिंग मशीन, मतलब देखिए मतलब कितनी स्पीड में कन्वेयर्स के थ्रू सारा मटेरियल जा रहा है वहाँ पे। बोरा मैंने ये क्या पेट में है? ओह, ये ब्लड सैंपल्स वगैरह जो आजकल हम लोग जो देखा होगा कोरोना के बाद तो बहुत ज़्यादा इसकी ज़रूरत पड़ी थी हमारे देश में, वो इस तरीके की मोल्डिंग मशीन पे बनाया जाता है और इस तरीके की कन्वेयर्स के थ्रू ये सारा मटेरियल बनता है। मतलब I think production wise अगर मैं कहूँ तो पर मिनट कितना प्रोडक्शन आ रहा होगा इसका? टोटल रोबोटिक्स है, सब कुछ रोबोटिक्स है इसका। शिबोरा मशीन, I think ये बहुत बड़ी मशीन है, लगभग दो सौ तीस टन, तीन सौ या चार सौ ग्राम्स की मशीन है। और ये कप बनाने के लिए यूज़ की जा रही है यहाँ पे। कप प्रिंटिंग, जो आइसक्रीम कप वगैरह होते हैं, वो injectionmolding कैसे होते हैं वो इस मशीन पे होता है। इस तरीके का कप है। अभी मशीन चालू हो रही है, दिखाऊंगा मैं। अगर कहें तो मतलब रोबोटिक्स कैसे काम करता है, तो ये देखिए वो सब वही मशीन है कि रोबोट्स से के थ्रू किस तरीके से मैन्युफैक्चरिंग हो रही है। या I think U P V C pipes जो होते हैं ना, उनको पाइप्स के लिए जॉइंट बेंडर होते हैं, वो इस तरीके injectionmolding में बनाया जाता है।
injectionmolding पे प्रिंटेड विद कप, ये सभी इन मशीनों पे बनता है। इधर देखिए इस तरीके से पूरा, ये देखिए रोबोट की वर्किंग देखिए, I think ten seconds के अंदर ये वर्किंग में है। हाँ चलो आप सही जगह आप हो आप। ब्लो मोल्डिंग, ब्लो मोल्डिंग जो इस तरीके बॉटल्स वगैरह एच डी पी वगैरह में बनती हैं वो सारी इस मशीनरी में बनती हैं। और इसकी प्रोडक्शन देखिए कि exhibition में इतना प्रोडक्ट प्रोड्यूस हो रहा है ये कि ये बार बार इनको खाली करना पड़ता है। कितने सेकंड का शॉट है इसका? सोलह सेकंड। सोलह सेकंड के अंदर एक सिंगल कैविटी, सिंगल कैविटी चल रहा, सोलह सेकंड फाइव कैविटी में इंटू सोलह अगर आप करेंगे तो I think बहुत ज़्यादा ह्यूज क्वांटिटी है। देखिए किस तरीके से प्रोडक्ट को हम्म अगर H D P blow moulding की अगर कहें तो H D P blow moulding इस तरीके से ब्लो होता है ट्यूब्स के थ्रू, और वो ये सभी चीज़ें हम लोग देख पाते हैं सिर्फ एग्जीबिशंस के अंदर। ये किस तरीके से मोल्ड बन रहा है, किस तरीके से प्रोडक्ट बन रहा है। अभी इसका कंप्लीट प्रोडक्ट भी दिखाते हैं हम उधर आपको। ये जो कंप्लीट प्रोडक्ट है इस तरीके से बन रहा है। I think ये सभी technology जो होती है कंट्रोल बेस्ड होती है, सभी जो चीज़ें होती हैं ये सब रोबोटिक्स के थ्रू और बहुत बड़ा मतलब एक सिस्टम काम करता है इसके लिए। कई बार लगता है ना कि ये सब चीज़ें बन कैसे रही होंगी, तो अब मैं दिखाना चाहूँगा। मतलब plastic कैरेट, plastic कैरेट्स हैं और ये पॉट्स हमारे जो गमले वगैरह हम लोग यूज़ करते हैं घरों में।
आप लोग क्या पॉट्स बनाते हैं या?
आप पॉट्स बनाते हैं।
ओके, ये पॉट्स जो plastic में बनते हैं सारे किस तरीके से injectionmolding और ब्लो मोल्डिंग और बहुत सारे प्रोसेस के थ्रू बनाए जाते हैं। वो इस तरीके की शेप्स होती हैं, अलग अलग खूबसूरत शेप्स में बनाए जाते हैं। चलिए, injectionmolding बहुत मतलब ये कितना टन का मशीन है?
Fifty ton,
Fifty ton. कितना ग्रामेज हुआ इसका?
sixty gram P P, eighty gram A B S.
Sixty gram पे बी टाइप स्क्रू में हो गया है ना। ओके, नीलगिरी, नीलगिरी की ये मशीन है। अभी इसको एक मिनट रुकिए, एक मिनट रुकिए।
Can I have your visiting card?
हाँ please please, some video we are shooting. Nilgiri machine Indian Indian make भी है, साथ में दिल्ली मेक भी है और बहुत अच्छी, मतलब नीलगिरी की मैं अगर बात करूँ तो नीलगिरी का बहुत अच्छा फ्यूचर भी है। बहुत बहुत industry के अंदर मेरे जितने कस्टमर्स हैं ना उन्होंने लगाई हुई मशीन है और बहुत अच्छा फीडबैक है इनका। देखिए मशीन की वर्किंग अगर रोबोटिक्स करें तो ये पूरी सपोर्ट करते हैं, पूरा सभी तरीके की इंस्टॉल करने में आप पूरी मदद करते हैं, हमारी सारी चीज़ें इंस्टॉल करने में पूरी मदद करते हैं, पूरा इंस्टॉलेशन आप।
पूरा इंस्टॉलेशन हमारी तरफ से रहता है सर, पूरा इंस्टॉलेशन, लोडिंग, अनलोडिंग सब सब कुछ हमारी तरफ से।
अच्छा, रोबोट वगैरह इंस्टॉल, प्रोग्रामिंग वगैरह सब आप करके देते हैं। ओके, आ, कौन सा कंट्रोल यूज़ कर रहे हैं आप लोग?
इनोवेंस कंट्रोलर है सर, चाइना चाइना इनोवेंस का।
एनो एनोवेंस का। I think पहले आपकी कंपनी पोर्शन यूज़ कर रही थी शायद।
वो हमारा सर यूज्ड मशीन का रहता है, जो हमारी यूज्ड मशीन रहती है जापान से आती है, उसमें पल्सेशन का controller E S T M लगाते हैं, सॉरी उसमें पल्सेशन का पी एल सी लगता है।
हाँ, अच्छा अच्छा, पोर्शन का यूज़ कर। ओके ओके ओके, अभी अपनी बड़ी मशीनरी है यहीं पे, यही स्टॉल है अपने पास,
तो ये बड़ी मशीन का है।
बड़ी मशीनरी है। तो एक्सट्रीम छः सौ साठ टन, ओ my God. क्या ना ए, मुझे नॉलेज नहीं, वो बताएंगे आप।
क्या क्या साइज निकाल रहे हैं सर इससे अभी हम?
हाँ, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है।
या G M industry, G M industry sir G M
अरे कितना ह्यूज रोबोट।
G M G M industry.
अभी देते कार्ड देते हैं आपको, एक मिनट। ये पूरा कैरेट बनाया जा रहा है, मतलब जिसे कह सकते हैं कैरेट बनता कैसे, देखिए किस तरीके से रोबोट एक कैरेट को, मतलब I think कितना बड़ा मोल्ड है ये सब। ये सब पॉसिबल हो पाता है सिर्फ exhibitions वगैरह में हम लोग देख पाते हैं। बहुत मतलब मुझे कहना है बहुत ह्यूज मशीनरीज होती हैं इसके लिए तो रोबोट की हाइट भी I think बहुत ज़्यादा है ना।
पांच पार्ट में डिवाइड किया है। तो आपको और भी बहुत सारी जानकारी प्रिंटिंग्स के लेके, मशीनरी से लेके, injectionmolding से लेके, plastic ग्रेनुअल से लेके, पैकिंग तक लेके और बहुत सारी चीज़ों को अगर आपको जानना है तो हमारे सभी पार्ट्स को ज़रूर देखिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और इसमें बहुत सारे रोबोटिक वर्क्स हैं जो हमने आगे आने वाले पार्ट्स में आपको दिखाने की कोशिश की है। मेगा मशीन्स हैं, मेगा मशीनरीज हैं, मैन्युफैक्चरर्स हैं। अगर किसी को नया बिजनेस करना है, कुछ नई जानकारी चाहिए तो वो सभी कुछ इसके अंदर है। तो आप प्लीज़ बने रहिए हमारे चैनल पे, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और सबसे बड़ी बात शेयर कीजिए, क्योंकि हम शेयर करेंगे तभी हम लोग आगे बढ़ेंगे। Thank you, thank you very much.